देखे मैं लोग बताना चाह रहा हूं कि जिनके पास लाल कार्ण उनको 20 किलो गेवूं 15 किलो चावल फ्री मिलें कोई पैसा नहीं जो लोग मनरेगा के एक्टिव कार्ड होडर है जाव कार्ड होल आग्टिव का मत्बब होता है कि जिसने विगत तीन वर्ष में कम से कम एक दिन मनरेगा की मज़्दूरीं की जिसने तीन वर्षों में नहीं किया हो वो active card नहीं माल तो जो माल मन्वेगा के active card holder है उनके पास अगर अंतियोद्ध है तो 25 kg मिले लेकिन अगर उनके पास सभेज का तो उनको free तो मिलेगा लेकिन उनको मिलेगा उनके card पर जितनी unit है उसके गुड़े 5 जैसे उधान के लिए मैं अगर मन्वेगा का card holder हूँ और मैं मेरे पास सभीद कार्ड है मेरे परिवार में चलो गए यूनिट है तो हमें छह गोड़े पांच 30 किलो बिलेगा 18 किलो गया हूँ 12 किलो चाप फ्री मिलेगा पहले हम पैसा देते ते सभी कार्ड पर पैसा नहीं देना इसी तरह सम संगडन किलो जो संनिर्मान में रजिस्टर पंजिक रहता है उनके लिए अगर लाल कार्ड है तो फ्री 35 किलो अगर सफेद कार्ड है तो जितनी यूनिट बुड़े पांच केजी फ्री ये तो वर्तमान में सामानी विद्वान की प्रक्रिया थी जो राजी सरकार प्रदानमंत्री गरीब अन्युजना जो लगुट किया है उसमें ये नियम है कि चाहे वो लाल कार्ड वाला हूँ चाहे वो सफेद कार्ड वाला हूँ उतने गुड़े पांच केजी चावन फ्री यानि अगर मैं लाल कार्ड वाला भी हूँ तो जो वैसे वित्रण वहा था 25 किलो फ्री मिला था और भारस सरकार की योजना में जो अतरिक कम मिलेगा वो अगर मेरे पास पांच यूनिट है तो मुझे 25 किलो चावन फ्री मिला थ देशता है और जो सफेट का डोलडर है जो इस कटेगरी में नहीं है ना श्रविक के रूप में पंजिक्रित है ना मन्देगा के जाप का डोलडर है एक्ट है वो सामाने रूप से जैसे पाते थे उनको उनकी जितनी यूनिट है उतने बुड़े पांच किलो अनाज गेहू 2 रूपे कीलो प्रतिकेजी 2 रूपे चावल प्रतिकेजी 3 रूपे लेकिन यह भी जो भारत सरकार की उजना है वो सफेर काड़ ओर्डर को भी चाहे वो किसी कटेगरी का हो प्रतिकाई 5 रूपे चावल फ्री मिलेगा पांच किलो प्रतिकाई यह पूरे वित्रों की वहुस्ता है तो मैं आपके मात्यों से लोगों से अपीर करना चाहता हूं इससे कर कहीं कोई धन्नता आ रही हो तो हमारे